सत्तिंदी की खबरें शुरू करें उससे पहले आपको यह बता दें जैसा कि आपको पता भी होगा कि सत्तिंदी का एप आ चुका है और उसको डाउनलोड करने के लिए आपको इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में जाना होगा इस एप को आप गूगल प्ले स्टोर से भी डा बीजेपी के राष्ट्री उपाद्यक्ष रगवर्दास बतोर पार्टी परिवेक्षक विदायक दल की बैठक में मौजूद रहे उधर शपत ग्रहंट समाहरों की तयारियां पूरी हो चुकी हैं समाहरों में प्रधानमंत्री मोदी, क्रीमंत्रियमिशा और बीजेपी प्रधवान और पूर मुख्यमंत्रियों को भी आमंत्रित किया गया है, अक्षे कुमार, कंगना, रनौत और भूनी कपूर समयत कई बॉलिवुड सितारों को भी नेवता मिला है योग्या दितिनात आज दूसरी बार मुख्यमंत्रि पद की शपत लेने वाले हैं, उससे पहले सियम आबास पर वो कुछ नए विधायकों से मुलाकात भी कर रहे हैं कहा जा रहा है कि नए मंत्री मंडल में उनको जगह दी जा सकती है, जिन लोगों का मंत्री मंडल को लेकर नाम चल रहा है, उनमें एक एक शर्वा भी शामिल हैं, जिनको दो साल पहले बीजेपी के सीर्ष नेतरुत्त ने यूपी भेजा था इसके लाबा असीम अरुन का नाम भी है जो पूर्व आईपिस अधिकारी हैं और बीजेपी से चनाव लड़ने के लिए उन्होंने सर्विस से रेटार्मेंट ले लिया था, वो इस बार कन्नोस से लड़े हैं, इसके लाबा स्वतंदर देव सिंग, दिनेश खटेक, संदी इस रिपोर्ट दाखिल करने को कहा है, मामले की अगली सुनवाई 7 अप्रैल को होगी, हाई कोट ने अपने फैसले में कहा कि परसिती जन्य साक्षी से पता चलता है कि राज जी की पुलिस मामले की जांच को जारी नहीं रख सकती, हाई कोट ने पिछली बार परश्य मंगा सरकार से कहा था कि वो गबाहों को सुरक्षा दे और इलाके में CCTV लगाए, मामले में हिंदू सिना ने भी सुप्रीम कोट में जनहितियाच का दायर कर मांग की है कि इसकी जांच के लिए SIT बनाई चाहे, मतादे मंगलवार को भीड ने रामपुरहाट कस्बे के बोगतोई गाउं में बम फेके थे, जिसमें दस घर जलकर खाक हो गए थे, का जा रहा है कि भीड ने ये बम, TMC के नेता भादुशेक की हत्ता का बदला लेने के लिए फेके थे, भादुशेक का शब सुम्बार को मिला था भारती विदेश मंतरी एस जैशंकर ने आज दिल्ली के हैदराबाद हाउस में चीनी विदेश मंतरी और स्टेट काउंसलर वांगी से मुलाकात की, चीनी विदेश मंतरी का ये दोरा लद्दाक में LAC पर सेन जड़ब के दो साल बाद हो रहा है मुलाकात को लेकर एस जैशंकर ने टूइट कर कहा है कि हैदराबाद हाउस में चीनी विदेश मंतरी वांगी का अभिवादन किया हमारी चर्चा जल्द ही शुरू होगी वांगी की ये अगोशित यात्रा भारत द्वारा इसलामाबाद में इसलामिक सहयोग संगठन यानि OIC को लेकर दूसरा बयान जारी करने के कुछ घंटे बाद हो रही है इस बार OIC में चीन भी शामिल हुआ था जिसमें उसने भी कश्मीर मुद्दे का जिक्र किया था हलाकि भारत ने बयान जारी कर कहा कि ये भारत का अंत्रिक मामला है और चीन को इस पर बोलने का हक नहीं चार महीने से जादा वक्त तक कोई बदलाव ना होने के बाद अब पेट्रोल और डीजल के दाम लगातार बढ़ रहे हैं घरेलू एलपीजी गैस का सिलेंडर भी मंगलवार को 50 उर्पय महेंगा हो गया था माना जारा है कि आने वाले ध्रू में पेट्रोल और डीजल की कीमतों में और बढ़ोतरी हो सकती है पाकिस्तान में शुक्रुबार से संसत सत्र शुरू तो हो गया लेकिन इसमें अविश्वास प्रस्ताव नहीं ला जा सका इस पीकर ने सत्र को 28 मार्च तक के लिए मुलत भी कर दिया संसत सत्र के बेहद हंगामेदार होने के आशंका के बीच इसलामाबाद में और संसत परिसर में सुरक्षा व्यवस्ता बेहद मजबूत की गई व्यवक्षितलों के गठबंदन पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मुव्मेंट यानि पीडियम के हमलों से घेरे इमरान खान शक्ति प्रदशन करने जा रहे हैं इमरान की पार्टी तहरीके इंसाफ यानि पीटियाई की ओर से 27 मर्च को इसलामाबाद में बड़ी रैली रखी गई है इमरान खुद इस रैली की तयारियों में जुटे रहे और कहा जा रहा है कि रैली में 10 लाग से ज़ादा लोग आ सकते हैं दूसरी और इसी दिन इसलामाबाद में पीडियम की ओर से भी रैली रखी गई है समाचार एजनसी रॉइटर्स ने अमेर्की अधिकारियों के हवाले से कहा है कि यूकरेन पर हमले में रूस की मिसाइलों का फेलियर रेट 60 फीसिदी रहा है इस सूचना से यह अंदाजा लगाया जा सकता है कि रूस एक महीने के बाद भी यूकरेन की छोटी सेना के खिलाप अभी तक अपने ओ देशों को माने में क्यों विफल रहा है रॉटर्स के मताबिक हाला कि अधिकारियों ने अपने इस दावे की पुष्टी के लिए कोई सबूत नहीं दिये है हला कि उन्होंने यूरोपिय देशों से ये भी कहा कि उन्होंने रूस को रोकने के लिए बहुत देर से काम शुरू किया जिनिसकी ने कहा कि आपने रूस पर प्रतिबंद लगाए उसके लिए हम शुक्र गजार हैं लेकिन इसमें देर की गई पहले ऐसा करने का एक मौका था उन्होंने कहा कि अगर प्रतिबंद पहले लगाए गए होते तो शायद रूस युद्ध शुरू रहीं करता रूस और युक्रेन के बीजारी जंग के दोरान ही अब उत्तर कुरिया ने गुरुबार को समुद्र की योर एक बैलेश्टिक मिसाल का सफलता पूर्व परिक्षन किया ये इतनी लंबी दूरी की मिसाल है जो अमेरिका तक पहुँचने में सक्षम है उत्तर कुरिया को इनका परिक्षन करने से प्रतिबंद इत किया गया है पहले भी ऐसा करने के लिए उस पर भारी प्रतिबंद लगा जा चुके है अब तक के खपरों में इतना ही बाकी खपरों के लिए बने रहे हैं सक्षिंजी.com के साथ